Hello people teacher, welcome to let's revise. इस चैनल पर आपको बीएड से रिलेटेड सारी वीडियोस मिलेंगी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे psychology की और child psychology की। ये क्वेश्चन जो पूछा था वो पूछा था अनामिका सिंह ने। उनका क्वेश्चन था कि psychology क्या होती है और child psychology क्या होती है। First of all thank you so much कि आपने मुझसे ये क्वेश्चन पूछा। मैं और लोगों से भी यही बोलूँगी कि किसी को भी कोई भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम हो तो वो मुझसे पूछ सकता है, मैं उसका आंसर ज़रूर करूँगी। एंड सेकेंड थिंग, आप भी इस तरह का मुझे टाइम ड्यूरेशन बता दिया करो, क्योंकि ये जो वे था ना इनका पूछने का, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। एटलीस्ट इन्होंने मुझे एक टाइम बता दिया कि मैं इतने टाइम के बीच में इनको उनके क्वेश्चन का आंसर दे दूं। जब आप लोग टाइम नहीं बना बताते हो ना तो थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है, क्योंकि एक वीडियो को बनाने में ना टाइम लगता है। तो इसलिए आप जब भी अपना क्वेश्चन पूछा करो तो आप मुझे एक टाइम ड्यूरेशन बता दिया करो कि आपको कब तक चाहिए वो। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि psychology क्या होती है। psychology पहले क्या थी, आपकी फ़िलॉसफी की ही एक ब्रांच थी, फ़िलॉसफी का ही एक पार्ट थी। लेकिन क्या हुआ कि कुछ टाइम बाद जब psychology लैब का इस्टेब्लिशमेंट हुआ तो उसके बाद से psychology फ़िलॉसफी से अलग हो गई। और जो इस psychology लैब का इस्टेब्लिशमेंट था उसको किया था विलियम वुंट ने। आपकी जो psychology है ये दो ग्रीक वर्ड से मिलकर बनी है। फर्स्ट है आपका साइके एंड सेकेंड है आपका लोगोस। ठीक है, यहाँ पे साइके का मतलब होता है आपका सोल एंड लोगोस का मतलब होता है साइंस। ठीक है, तो हम कह सकते हैं इसको कि psychology मीन्स यहाँ पर क्या है, साइंस ऑफ सोल। ठीक है ना, यही हम कह सकते हैं, मतलब कि आत्मा का विज्ञान। आत्मा का विज्ञान जिसमें हम किसी आत्मा का अध्ययन करते हैं। बट ये क्या है, ये थोड़ा सा मतलब इम्पॉसिबल सा लगा और इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर नहीं मिल पा रहा था। तो एटीन सेंचुरी में इसको कहा गया स्टडी ऑफ माइंड। ठीक है, स्टडी ऑफ माइंड का मतलब है मन का अध्ययन करना। लेकिन इसमें भी बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस थे जिनका आंसर नहीं मिल पा रहा था और आज इसको हम बोलते हैं स्टडी ऑफ बिहेवियर। ठीक है, किसी के बिहेवियर या व्यवहार का स्टडी करना उसको हम बोलते हैं psychology. तो आप यहाँ पे देखो एक लाइन में लिखा हुआ है psychology is the scientific study of the mind and behaviour. किसी के भी अनकॉन्शियस कॉन्शियस माइंड का एंड बिहेवियर का एक साइंटिफिक वे में स्टडी करना ही psychology कहलाता है। psychology की बहुत सारी ब्रांच होती है, जैसे आपका education psychology, health psychology, occupational psychology और सोशल psychology. I hope आपको psychology क्लियर हो गई हो। एक बार मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ, psychology कुछ नहीं होती है। psychology एक साइंटिफिक मेथड होता है जिसमें हम किसी के माइंड और उसके बिहेवियर को स्टडी करते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं child psychology की। तो जैसा मैंने आपको बताया है कि psychology की कुछ ब्रांचेज होती हैं, एजुकेशनल psychology, हेल्थ psychology. इसी तरीके से आपकी child psychology भी ना एक psychology की ब्रांच ही है, ठीक है। जो psychology की अलग-अलग ब्रांचेज है उसमें हम किसी पर्टिकुलर चीज़ की स्टडी करते हैं, ठीक है। तो जो child psychology है, अभी हमने आपको psychology के बारे में सब कुछ बताया डिटेल में, ठीक है। तो जो child psychology है वो क्या होती है, child psychology डील्स विद, यहाँ पे फोकस ऑन नहीं होगा, या तो डील्स विद ही होगा या तो फोकस ऑन ही होगा, ठीक है। तो child psychology deals with the mind and behaviour of children from prenatal development through adolescence. तो child psychology kya hai? Child psychology भी एक साइंटिफिक स्टडी है जहाँ पर हम किसी पर्टिकुलर के माइंड एंड बिहेवियर की स्टडी करते हैं, ठीक है। बेसिकली ये किसकी होती है, यहाँ पर यहाँ पर हम चिल्ड्रन के बारे में बात कर रहे होते हैं। चिल्ड्रन के प्रीनेटल से लेकर के एडोलसेंस तक उसके माइंड एंड बिहेवियर को हम इस psychology में, इस ब्रांच में स्टडी करते हैं। इस वजह से हम इसे child psychology कहते हैं। तो child psychology में हम क्या करते हैं, बेसिकली चिल्ड्रन के माइंड और उसके बिहेवियर को यहाँ पर स्टडी किया जाता है एक प्रॉपर साइंटिफिक वे में, ठीक है। तो यहाँ पे जो एज होती है वो आपकी प्रीनेटल से लेकर के एडोलसेंस तक होती है। प्रीनेटल मीन्स बिफोर बर्थ, ठीक है, बच्चा जब माँ के पेट में होता है तभी से ही, एंड एडोलसेंस मतलब ट्वेल्व ईयर या फिर आपका फोर्टीन ईयर, ठीक है ना। यहाँ पे हम क्या देखते हैं, यहाँ पे हम बच्चे की ओवरऑल डेवलपमेंट को देखते हैं, ना ही खाली हम उसकी फिजिकल ग्रोथ पर फोकस नहीं करते हैं, हम उसकी मेंटल ग्रोथ पर, उसकी हम सोशल एंड इमोशनल सारे फेजेस पे उसकी जो होती हैं वहाँ पर हम उसको प्रॉपर स्टडी करते हैं। सिंपली कह सकते हैं कि child psychology में हम बच्चे के ओवरऑल डेवलपमेंट पर फोकस करते हैं। अब हम child psychology पढ़ते क्यों हैं? तो child psychology हम इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि हम चाइल्ड के, बच्चे के माइंड को समझ सकें, उसके बिहेवियर के थ्रू हम उसकी और उसके डेवलपमेंट में उसकी हेल्प कर सकें। क्योंकि जो child psychology को समझता है वो अपने स्टूडेंट्स को भी बहुत ही ईजिली समझ पाएगा और उसकी डेवलपमेंट में उसकी हेल्प कर पाएगा। तो अभी आपको क्लियर है ना कि child psychology और psychology kya hai. जो psychology है वो आपका मेन है और जो आपका child psychology है वो इसकी एक ब्रांच है जिसमें हम पर्टिकुलरली चाइल्ड के बारे में, उसके बिहेवियर को और माइंड को स्टडी करते हैं साइंटिफिक वे में। इसके अलावा अगर मैं इनकी और ब्रांचेस की बात करूँ, ऑक्यूपेशनल वाली psychology थी आपकी and social psychology, health psychology, तो उसमें हम उस पर्टिकुलर के बारे में स्टडी करते हैं। तो इन शॉर्ट में लास्ट में मैं बस इतना कहूँगी कि psychology kya hai. Psychology होती है एक साइंटिफिक वे में किसी के माइंड और बिहेवियर को स्टडी करना, एंड child psychology में हम सेम चीज़ करते हैं, यहाँ पे भी हम माइंड एंड बिहेवियर को ही स्टडी करते हैं साइंटिफिक वे में, बट यहाँ पे हम एक चिल्ड्रन के माइंड और बिहेवियर को स्टडी करते हैं। तो अभी आपको ये क्लियर हो गया होगा। इसके अलावा अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो आप उसको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं अपनी तरफ से हर क्वेश्चन का आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी। आप लोगों के क्वेश्चंस का आंसर करना मेरी ड्यूटी है और इस काम में मुझे बहुत खुशी मिलती है।